Welcome to the channel Gyapan Academy. यह वीडियो नॉन हिंदी का है, मल्टीपल चॉइस, जो कि पंद्रह से लेकर तेईस तक है, यानी कि मल्टीपल चॉइस का सीरीज आपका पूर्ण रूप से कंप्लीट हुआ शर्त के मुताबिक, जैसे कि हम बताए थे कि आपका लेसन भी कराएंगे और मल्टीपल चॉइस भी कराएंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव भी। और अब इसके बाद से जो भी आप वीडियो देखेंगे वो सब्जेक्टिव के रूप में वी वी आई रहेगा, यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। पूरे बुक का निचोड़ से एक मैराथन क्लास आएगा और उसमें पूरा डीपली आपको पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ समझ जाएंगे, ठीक है, कि कैसे आंसर लिखना है। लेकिन इस वीडियो में हम लोग सिर्फ देखेंगे पंद्रह से लेकर के तेईस तक का मल्टीपल चॉइस। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिए पहले बिना देर के हम लोग वीडियो देखते हैं। अब यहाँ हम लोग देखते हैं अगला लेसन पंद्रह, काफी इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, गौर से देखिएगा ताकि इसी बार दिमाग में फिट हो जाए, क्योंकि अब आपके पास समय बहुत कम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। यहाँ पे लिखा है एक नंबर क्वेश्चन, दीनबंधु निराला किसके द्वारा रचित निबंध है? तो याद रखिएगा आचार्य शिवपूजन सहाय के द्वारा रचित एक क्या है, निबंध है। याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन ये भी पूछ दे कि दीनबंधु क्या है, मतलब किस विद्या से लिया गया, तो ये निबंध है, एक निबंध से लिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दीनबंधु निराला किस कवि को कहा गया है, यानी कि दीनबंधु निराला का जो है ये कौन से कवि हैं? तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को दीनबंधु कहा गया है, क्योंकि ये दीन दुखियों की मदद करते थे, यानी दीन मतलब होता है गरीब, ये दिन और रात वाला दिन मत समझिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जो रहीम दीन ही लख है दीन बंधु सब होए, यह पंक्ति किस पर सटीक बैठती है? आपको पता होना चाहिए कि यह सूर्यकांत त्रिपाठी पर ही सटीक बैठती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, निराला जी सच्चे अर्थों में किसके मित्र थे? तो यानी दीन दुखियों के मित्र थे। अगर सही में देखा जाए तो वो दीन बंधु का यानी दीन दुखियों का काफी ज्यादा मदद करते थे, इसीलिए वो क्या दीन दुखियों के मित्र थे। अगला देखिए क्वेश्चन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को दीन बंधु क्यों कहा गया? क्योंकि वो दीन दुखियों का यानी गरीब दुखियों का क्या करते थे, सेवा करते थे। अगला क्वेश्चन छह नंबर है, थोड़ा सा हम फास्ट ले चलेंगे। विवेकानंद सोसाइटी के विराट आयोजक के कार्यक्रम में निराला जी किस काम की जिम्मेदारी निभाते थे? तो याद रखिएगा दरिद्र नारायण के भोजन का, यानी दीन दुखियों के भोजन को भोजन को खिलाते थे वहां पे, ठीक है, यानी गरीबों को सेवा करने में इनको काफी अच्छा लगता था। अब देखिए, बंगाली समाज के लोग निराला जी से किसकी रचना गवा कर सुनना पसंद करते थे? यानी कि कविंद्र और रविंद्र के गीत गवा करके और सुनना पसंद करते थे। अगला क्वेश्चन है, देखिए वेलूर मठ कहाँ है? तो ये कोलकाता में है, आप याद रखेंगे वेलूर मठ। अगला यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम ऑप्शन के साथ दिए थे, ठीक है, दे रहे हैं क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ आप खुद समझिएगा कि जो भी ऑप्शन यहाँ आएगा उसमें से आपको खुद सही करना है। तो देखते हैं सिक्सटीन लेसन, खेमा शीर्षक कहानी के केंद्र में है। आखिर बताइए कि खेमा जो ये कहानी है इसके केंद्र में क्या है? बाल विवाह है कि बेमेल विवाह है कि बाल मजदूरी है कि मतलब विधवा विवाह है? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, खेमा खुद एक छोटा सा बच्चा था जिसे लोग मजदूरी करा रहे थे, ठीक है, कसारा करके उसका नाम था, और एक बच्चा बुरा मान गया था। तो देखिए हम एक सेंस लेकर के सिर्फ बाबू समझाए थे, ठीक है, कि इसका अर्थ ये हो सकता है। आप प्लीज आप लोग बुरा नहीं माने किसी बात को लेकर के, हम चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीका से एक बहाना बना के आपको समझा दे, ठीक है। तो फिर बिना देर किए हम लोग देखते हैं। देखिए मुक्ताकाशी होटल का मालिक कौन था? तो कसारा था। अब कसारा कैसे याद करेंगे आप बाबू खुद याद कर लीजिए, क्योंकि हम बताए थे तो आप लोगों को थोड़ा सा बुरा लग गया था। अगला देखिए, बाल मजदूरी का वर्णन किस कहानी में है? तो बाल मजदूरी का वर्णन आपको पता होना चाहिए कि खेमा जो कहानी है, बेचारा खेमा लड़का जो है बहुत ही गरीब था, इसके बारे में है। अगला देखिए, होटल का मालिक का स्वभाव कैसा था? कठोर था, क्रूर था, निर्दयी था, उक्त सभी। तो यार सभी गुण यानी सर्वगुण संपन्न था ये, ठीक है। यहाँ देखिए सब गुण उसके अंदर था, मतलब कि कठोर था, क्रूर था, निर्दयी था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, खेमा कहाँ काम करता था? तो खेमा खेत में काम करता था कि रसोई घर में, कि कलिंग उद्योग में, कि कसारा के होटल में? तो ऑप्शन डी आपका सही है, कसारा के होटल में काम करता था। अगला क्वेश्चन देखिए, खेमा शीर्षक कहानी किस प्रथा पर करारा प्रहार करती है? यानी कि बाल मजदूरी पर करती है। आपको पता होना चाहिए कि ये सबसे करारा प्रभाव बाल मजदूरी पर पड़ा है इसका। अगला क्वेश्चन है, खेमा पर किसे दया आई? एक शिक्षक को, या फिर धन जो धन का सेठ है यानी धन्ना सेठ को, या फिर कसारा को, या फिर साधु को? एक शिक्षक को दया आ गई, जो कि एक लेखक के रूप में कह सकते हैं, ठीक है। मुक्ताकाशी होटल को छोड़कर खेमा कहाँ चला गया? अपने गांव, एक शिक्षक के साथ, बड़े शहर में, या फिर कहीं नहीं। तो यहाँ पे हो जाएगा एक शिक्षक के साथ पढ़ाई करने के लिए चला गया था, क्योंकि उस शिक्षक को दया आ गई थी इस पर। खेमा पाठ की कौन सी विद्या है? यानी कि खेमा पाठ जो है कौन सी विद्या है? कहानी है, या फिर जीवनी है, निबंध है, या कविता है? तो आपको पता होना चाहिए ये कहानी की तरह है, फिल्म की तरह है, इसीलिए इसको कहानी हम लोग कहेंगे। कसारा ने, दस नंबर क्वेश्चन है, कसारा ने खेमा को किस लिए फटकारा? बेचारा कसारा के पास चप्पल नहीं था, पैर जल रहा था, तो चप्पल के लिए मांगा तो वो भी बोल दिया कि देंगे दो चार चप्पल सर पे, ये बात बोला था, यानी चप्पल मांगने पर वो फटकार दिया है। छोटा बच्चा है, पैर तो जलेगा ही, या किसी का भी जलेगा धूप में। देखिए खेमा के पिता का आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो क्या थी बाबू? अत्यंत दयनीय थी, यानी बहुत ही बुरी तरह से खराब थी। खेमा होटल में क्या करता था, ये वाला क्वेश्चन है। तो खेमा होटल में ग्राहकों को चाय देता था, या फिर कप धोता था, टेबल साफ करता, ये सब काम तो होटल में करता था, इसीलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। वन टू थ्री यानी कि ए बी सी सब सही, इसीलिए जब ऑप्शन डी है सभी तो मारने में कोई परेशानी नहीं है। अगला हम लोग सेवेंटी लेसन देखते हैं, ये भी बहुत ही मजेदार है, देखिएगा इसको।
यहाँ पे खुशबू रचते हैं हाथ, सेवेंटीन लेसन। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ क्या होता है, यानी पीपल जैसे जिस तरह कोमल होता है तो नन्हे बच्चों के कोमल हाथों के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, खुशबू रचते हाथ के शीर्षक पाठ का मुख्य उद्देश्य क्या है? श्रम की महत्ता को क्या प्रतिपादित करना, या फिर श्रम न करना, या फिर आलसी बनना, या फिर ग, सभी गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन ये वाला सही हो जाएगा, ये दोनों गलत है। यहाँ पे दिखाया गया है कि जो श्रम करने वाले, जो मेहनत करने वाले लोग हैं, उनका प्रतिपादन किया गया है कि बेचारे जो खुशबू बनाते हैं वो लोग खुद एक गरीब गरीबी गरीब की झोपड़ी में रहते हैं। सफलता की जननी है, तो मेहनत ही सफलता की जननी है, ठीक है। एक तरह से देखा जाए आप जितना मेहनत कीजिएगा उतना ही फल मिलेगा, लक पर भरोसा मत कीजिए, ठीक है। खुदा कहते हैं कि मेहनत पर भरोसा कीजिए, लक पर नहीं। हर काम की सफलता का क्या राज है? श्रम है, पूंजी है, झूठ है, आलसी है। तो श्रम है, मेहनत है, क्योंकि खुदा बोलते हैं कि मेरे लिखे हुए लिपि को तो कोई काट नहीं सकता है, लेकिन अपने मेहनत पर सिर्फ भरोसा रखो, ठीक है। पांच नंबर देखिए, खुशबू रचते हैं हाथ पाठ की विद्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो खुशबू रचते हैं हाथ ये एक कविता है। अगला क्वेश्चन है, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ के कवि कौन है? यहाँ पे कवि का क्या नाम है? तो आपको बता दे कि खुशबू कहाँ से आता है, तो एक फूल से आता है, तो फूल से बताए थे अरुण कमल, कमल भी तो एक फूल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगरबत्ती बनाने वाले लोगों पर लिखी गई कविता इनमें से कौन सी है? ऑप्शन यहाँ दिया गया है, यहाँ पे पीपल है, तो जिंदा है तो, या फिर बच्चे के दो, या खुशबू रचते हाथ। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, खुशबू रचते हाथ। उम्मीद कर रहे होंगे कि आपको समझ में आया होगा कब, जब ये आप वीडियो देखे होंगे पूरा का पूरा लेसन वाइज हम बताए थे आपको। खुशबू रचते हैं हाथ क्या बताते हैं, यानी कि यहाँ पे लिखा गया खुशबूदार क्या बनाते हैं, सॉरी, तो यहाँ पे खुशबूदार अगरबत्ती बनाते हैं। इसमें ऑप्शन नहीं दिया, कुछ खास नहीं था, आगे भी है ऑप्शन। खुश यानी कि खुशबूदार अगरबत्ती कौन बनाते थे? अमीर लोग की सेठ लोग, लोग होगा लोट लिख दिए हैं, ठीक है, पढ़े लिखे लोग या समाज के वंचित गरीब और निसहाय लोग, तो यहाँ पे ये लोग बनाते हैं, ठीक है। इसका इस्तेमाल ये जितने भी हैं सब पढ़े लिखे लोग करते हैं। अगला लेसन देखिए, हौसले की उड़ान, ये भी बहुत ही मजेदार है, हौसले की उड़ान, ठीक है। यह बताए थे हम आपको। हौसले की उड़ान निबंध में किस राज्य की बेटी का जिक्र किया गया है? यानी कि बिहार का जिक्र किया गया, बिहार की बेटी का। देखिए हमारा बिहार जो है बहुत डेवलप राज्य हो जाता है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी कमी है कि जिसके पास पैसा है वो पढ़ना नहीं चाहता है, और जो पढ़ना चाहता है उसके पास पैसा नहीं है। लेकिन बिहार में कूट कूट करके टैलेंट भरा हुआ है, लेकिन हम लोग को आगे कुछ करना है, ठीक है। यहाँ देखिए, जैनब खानम लड़कियों को क्या सिखलाती थी? तो ऑप्शन यहाँ कराटा, यहाँ टिक मार भी दिए, कराटे सिखाती थी सेल्फ डिफेंस के लिए। वैसे भी हम तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे हर एक लड़की को सेल्फ डिफेंस यानी कि कराटा वगैरह सीखना चाहिए, अपना रक्षा स्वयं करें वो, ठीक है। कदम पढ़ लिख कर क्या बनना चाहती? तो डॉक्टर बनना चाहती थी ताकि गरीबों की वो मदद कर सके। आपको सब्जेक्टिव भी कुछ हद तक क्लियर हो जाएगा। गुड़िया कहाँ की रहने वाली थी? तो नोखा की रहने वाली थी। यहाँ पे है देखिए, अध्ययन विरोधी तत्वों को किसने धूल चटा दिया? कदम ने, ठीक है, दलित परिवार से आती है ये। यहाँ पे है, गुड़िया कितना दूर पैदल चलकर पैदल चलकर उत्प्रेरक केंद्र पहुंची थी? तो आपको पता होना चाहिए कि वो लगभग तेरह किलोमीटर पैदल चल करके और उत्प्रेरक केंद्र पहुंच गई थी, यानी कि अपनी मम्मी पापा को घर में बंद करके और पढ़ने के लिए भाग गई थी, इतना जुनून था उसके अंदर। अगला देखिए, हौसले की उड़ान पाठ की विद्या है। तो हौसले की उड़ान पाठ की विद्या जो है एक प्रकार का उन लोगों के बारे में लिखा गया है ना, तो ये निबंध कह सकते हैं, क्योंकि निबंध किसी के बारे में लिखा जाता है और कहानी अपने से मन से इंटरेस्टिंग बनाया जाता है, ठीक है, सोच करके। ये देखिए, गुड़िया किस जिले की रहने वाली थी? तो आपको पता होना चाहिए कि गुड़िया जो है, अगर जिला का बात करें तो ये रोहतास जिला की रहने वाली थी, ठीक है। अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, मोहम्मद सॉरी मोहम्मद अब्दुल रहमान खान की पोती जो है उनका क्या नाम था, वो कौन थी? तो जैनब खानम, याद रखिएगा, ठीक है, जैनब खानम। सोनी किसकी बेटी थी? तो विष्णु शंकर तिवारी की बेटी थी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, कदम किस जिले की है? यानी यहाँ जिले होगा, जी से लिखा गया है बाय मिस्टेक, जिले होगा, तो कदम मुंगेर जिला की रहने वाली थी, ठीक है। आप याद रखिए कि जो कदम है वो किस जिला की रहने वाली है? मुंगेर जिला की रहने वाली है। ये बहुत ही बिहार की एक बोला जाए तो बहुत ही शक्तिशाली नारी रही हैं। जैनब खानम किस जिले की हैं? तो ये शिवहर की हैं, ठीक है। शिवहर जो जिला है बिहार का सबसे पिछड़ा जिला शिवहर को बोला जाता है, ठीक है, तो आप इसको याद रखेंगे। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, बिहार की बेटी का असाधारण विशेषताओं का उद्घाटन उद्घाटन लिखा है किया गया है। तो ये देखिए आपको हौसले की उड़ान में ही तो बिहार की बेटियों के बारे में बताया गया है, ठीक है। जैनब खानम की पढ़ाई तीन दर्जे के बाद किस कारण छुड़ा दी गई? तो वही बताए थे, पुरानी घिसी पिटी परंपरा, ठीक है। पर्दा प्रथा की जकड़बंदियों के वजह से जकड़बंदियों के वजह से ही इसको पढ़ाई को छुड़ा दिया गया, लेकिन हौसला टूटा नहीं। ऐसे ही हम लोग को भी हौसले को रखना चाहिए। जननायक कर्पूरी ठाकुर कहाँ के निवासी थे? तो बिहार के थे। देखिए बिहार में बहुत अच्छे अच्छे क्रांतिकारी लोग थे, लेकिन क्या कीजिएगा, सरकार जो कराए। कर्पूरी ठाकुर अपनी कॉलेज कब छोड़ दी, यानी कि उन्नीस सौ बयालीस में। आपको बता दें कि देखिए उन्नीस सौ चालीस में मैट्रिक किए, दो साल के बाद ये इंटर किए तो बयालीस हो ही जाएगा, आपको कहानी में ही बताए थे, ठीक है। और उसके बाद से इन्होंने आंदोलन में ये भाग ले लिए, उसके बाद से ये छोड़ दिए, यानी बी ए फर्स्ट ईयर में एडमिशन कराए उसी सन में, और उसी समय पढ़ाई छोड़ दिए। अगला क्वेश्चन है, आजाद दास्ता किस व्यक्ति द्वारा गठित है? तो आपको बता दें कि ये जयप्रकाश नारायण द्वारा गठित है और इस आजाद दास्ता में, में कौन, कर्पूरी ठाकुर भी भागीदारी लिए हैं, ठीक है। अब देखिए कर्पूरी ठाकुर को कब गिरफ्तार किया गया, तो आपको बता दें कि कर्पूरी ठाकुर को तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस में गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है। गिरफ्तारी का वजह भी आपको बताए थे। अब देखिए वहां जाने के बाद से आगे देखते हैं थोड़ा सा, कर्पूरी ठाकुर को किस जिले में बंद किया गया था, सॉरी जेल में, जिले लिख दिए हैं, यानी किस जेल में बंद कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा दरभंगा के जेल में बंद किया गया था, ठीक है। दरभंगा भी एक वहां देख सकते हैं। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में ठाकुर जी द्वारा किस पार्टी से चुनाव लड़े, ठीक है, तो यहाँ पे सोशलिस्ट पार्टी जो है इसके द्वारा चुनाव लड़े थे। अगला क्वेश्चन है, कर्पूरी ठाकुर ने आईए की परीक्षा कब पास की? तो आपको बताया था ना चालीस में मैट्रिक, तो बयालीस में आईए यानी इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट पास किए होंगे। कर्पूरी ठाकुर बिहार के मुख्यमंत्री कितनी बार बने? तो दो बार बने हैं बिहार के मुख्यमंत्री। देखिए गोकुल ठाकुर किसके पिता थे? तो ठाकुर जी ठाकुर जी के पिता हैं, कर्पूरी ठाकुर हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं कर्पूरी ठाकुर का जन्म कब हुआ था? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को इनका जन्म हुआ था। जननायक कर्पूरी ठाकुर पाठ की विद्या है। आप बताइए कि ये निबंध है, इनके बारे में लिखा है, या फिर ये जीवनी है, या फिर ये कहानी है, या फिर ये क्या है, संस्मरण है। आप खुद सोचिए, क्योंकि हम हर एक लेसन वाइज आपको बताते गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखें कि ये इसको क्या बोल सकते हैं, तो इनकी जीवनी है ना, ये इनके बारे में हम लोग बताए हैं, पूरा जीवनी लिखे हैं कि कब कब क्या किए, कब जन्म लिए, कब मर गए, ठीक है। कर्पूरी ठाकुर जयप्रकाश नारायण के आजाद दास्ता के सदस्य कब बने? तो आपको पता होना चाहिए कि जब वो इंटर की पढ़ाई करके और छोड़ दिए तो उन्नीस सौ बयालीस में ही बने थे। यहाँ देखिए, यहाँ क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार के उप मुख्यमंत्री बने, कौन बने हैं? तो कर्पूरी ठाकुर बने हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लोग देखेंगे कि कर्पूरी ठाकुर की मृत्यु कब हुई, तो कर्पूरी ठाकुर की मृत्यु यहाँ पे सत्रह फरवरी होगा, ठीक है। यहाँ पे गलत है, गलत लिखा गया, ये तो सब गलत है ही। सत्रह फरवरी यहाँ आपको समझा दें, उन्नीस सौ अट्ठासी को इनकी मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कर्पूरी ठाकुर कब मुख्यमंत्री बने? तो आपको यहाँ किताब में डीपली तो नहीं दिया, लेकिन आपको उन्नीस सौ सत्तर में वो बने हैं। उन्नीस सौ सत्तर एवं सतहत्तर दिया है, तो उन्नीस सौ सत्तर में ये क्या बने, मुख्यमंत्री बने, और दो बार रहे हैं तो सतहत्तर तक रहे होंगे, फिर बीच में हटे होंगे। अब देखिए झांसी की रानी के बारे में थोड़ा सा हम लोग डीपली समझ लें, क्योंकि इससे भी क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है। ठीक है, यहाँ पे झांसी की रानी किसके द्वारा रचित ये कविता है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा ये रचित है। प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो अठारह सौ सत्तावन में पहली बार इंडिया में स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। इसी समय हमारा देश आजाद हो गया होता, लेकिन कुछ गलतियों के वजह से हम लोग फिर से गुलाम के गुलाम ही रह गए। यहाँ देखिए काना कौन थी? तो काना लक्ष्मीबाई की सहेली थी। ठीक है, अब देखिए झांसी पर अधिकार करने के पश्चात वह किस तरह, यानी कि झांसी पर जब वो फिर से अधिकार कर ली रानी, उसके बाद से वो किस तरह बढ़ी? तो वो कालपी के तरफ फिर बढ़ी। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी काव्य पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहा गया। आखिर क्यों इसको बूढ़ा कहा गया है? भारत गुलाम था इसलिए, क्योंकि भारत में एकता नहीं थी, या फिर भारत का इतिहास प्राचीन है, या फिर भारत की दशा क्या थी, शिथिल एवं जर्जर थी। तो ये हो जाएगा शिथिल और जर्जर थी, एकदम बुरा कंडीशन उस समय था, इसीलिए इसको बूढ़ा भारत बोला गया था। वीर शिवाजी वीर शिवाजी की गाथा उनको याद जुबानी थी, काव्य किसकी पंक्ति है? तो झांसी की रानी का पंक्ति है। अगला है झांसी की रानी पाठ की विद्या है, तो यह क्या है? कविता है। यहाँ देखिए मृत्यु के समय रानी लक्ष्मीबाई की उम्र लगभग क्या थी, आप बता सकते हैं? तो तेईस वर्ष की थी। कानपुर की नाना साहब की बहन कौन थी? तो लक्ष्मीबाई थी। लक्ष्मीबाई का घोड़ा कहाँ थक कर गिर गया? तो कालपी में गिर के, और वहीं पे डेथ भी हो गया। अब आते हैं अगला लेसन, चिकित्सा का चक्कर पाठ की विद्या है। बताइए यहाँ चिकित्सा का चक्कर क्या है? निबंध है या हास्य व्यंग है या फिर डायरी है या फिर जीवनी है किसी का? चिकित्सा का चक्कर बहुत ही इंटरेस्टिंग था, आपको बताए भी थे हम। ठीक है, तो यहाँ पे ये लिख सकते हैं, ये व्यंग एक प्रकार का लिख सकते हैं। चिकित्सा का चक्कर के लेखक कौन है? तो चिकित्सा का चक्कर भी नाम अजीब अजीब है, तो बेढब बनारसी। चिकित्सा किस चिकित्सक में किस किस चिकित्सा में जड़ी बूटी से बनी औषधि दी जाती है? तो आयुर्वेद में भी जंगल जितना भी होता है सब जड़ी बूटी उसमें का दी जाती है। लेखक लखनऊ क्यों जाना चाहते हैं? तो घूमने के लिए वो नहीं जाना चाहते हैं, नहीं रहने के लिए जाना चाह जाना चाहते हैं, वो बेहतर इलाज के लिए यानी चिकित्सा हेतु जाना चाहते थे ताकि ठीक हो जाए। यहाँ देखिए डॉक्टर चूहानाथ कातर जी, ठीक है, यानी कि एफ आर सी एस कहाँ से किए हैं? ठीक है, ये डॉक्टरी का एक कोर्स है, तो ये लंदन से किए थे। हम वीडियो में थोड़ा सा मिस्टेक कर दिए हैं, एम बी बी एस बता दिए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे आप लोग वीडियो देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा एफ आर सी एस। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा मुझे आज सिनेमा जाना है? ठीक है, तो लेखक की पत्नी बोली है, यानी कि उनकी श्री देवी जो भी समझ लीजिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सुदामा चरित्र के रचनाकार कौन है? जो सुदामा चरित्र है उसके रचनाकार कौन है? तो नरोत्तम दास जी हैं। ठीक है, बताए थे कि इसका लगभग सभी वर्ड एक को छोड़ के बाकी इसमें मिलता है, आप देख लीजिएगा। सुदामा चरित्र पाठ की विद्या है, तो आप बता सकते हैं ये तो एक कविता था। ठीक है, अगला है देखिए, सुदामा की आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो अति दीन थी, यानी अत्यंत दयनीय, बहुत ही गरीब। गुरु माता का दिया हुआ चन्ना कौन खा जाता था? तो सुदामा खा जाते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सुदामा अपने मित्र से सुदामा अपने मित्र से मिलने कहाँ गए? तो सुदामा अपने मित्र से मिलने द्वारिका गए, श्री कृष्ण से मिलने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, सुदामा का पैर किसने धोया? तो श्री कृष्ण ने धोया, क्योंकि दोस्त थे और ब्राह्मण भी थे। ठीक है, किसने सुदामा को श्री कृष्ण के पास जाने के लिए विवश किया? तो पत्नी ने, महिलाओं ने। ठीक है, बुरा मत मानिएगा, महिला बोल रहे हैं तो। ठीक है, द्वारिका से लौटने के बाद सुदामा अपना घर अपने घर क्यों नहीं ढूंढ पा रहे थे? घर महल में बदल गया था। ठीक है, भगवान की कृपा, गॉड की कृपा थी और घर महल में तब्दील हो गया था। अगला क्वेश्चन है, राह भटके हिरण के बच्चे, और आपका आखिरी लेसन है, इसके रचयिता कौन है? तो डॉक्टर नी वियतनाम। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, कवि हिरण के बच्चे को क्या आश्वासन देता है? तुम्हारी माँ मिल जाएगी बेटे, मत रो। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जाड़े की रात में पहाड़ पर कौन रो रहा था? तो हिरण का बच्चा रो रहा था, यानी हिरण रो, रो रहा था। वेदना का अर्थ क्या है? वेदना यानी बहुत ही पीड़ा, जब ठोकर लगती है तो इंसान को बहुत दर्द होता है। ठीक है, फिर से यहां देखिए, राह भटके हिरण के बच्चे को को ये कैसी कविता है? तो ये मनोवैज्ञानिक है, अत्यंत मार्मिक है, या फिर व्यंग्यात्मक है, या फिर कोई नहीं। तो ये सब गलत है, अत्यंत मार्मिक है, क्योंकि इसमें बहुत ही दर्द छिपा है उस बच्चे के अंदर। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको पूर्ण रूप से ये लेसन समझ में आया होगा।
तो था ना वीडियो शानदार, तो प्लीज शेयर कीजिए बार बार यार, दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि आप शेयर जितना वीडियो को कीजिएगा, अगर ये नोटिफिकेशन आपके दोस्त के पास जाएगा, मैसेज दोस्त के पास जाएगा, तो वो भी देखेगा तो पास हो जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि आपके अंदर उसके प्रति जलन है, ईर्ष्या है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इंपॉर्टेंट सीरीज के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।